Hello everyone and welcome to JKALERTS. So UNESCO world heritage sites हमारा जो टॉपिक चल रहा है उसकी लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था introduction part and Maharashtra state में कौन-कौन से UNESCO world heritage sites हैं। आज हम डिस्कस करेंगे कि इंडिया में और कौन-कौन से UNESCO world heritage sites हैं बाकी स्टेट्स में। क्लियर? सो स्टार्ट करेंगे आज अहमदाबाद सिटी से। देखो अहमदाबाद सिटी बहुत हिस्टोरिक सिटी है गुजरात की, और अहमदाबाद पूरी सिटी को 2017 में यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग दिया और ये इंडिया की पहली ऐसी सिटी बनी जिसको ये टैग मिला। तो बहुत ज़्यादा प्राइड मूवमेंट था उस वक्त। और दूसरी बात ये है कि अहमदाबाद किस लिए, किस लिए जाना जाता है, ये आपको मैंने बताया था एक लास्ट वीडियो में। सो, आपको पता है कि अहमदाबाद सिटी को मैनचेस्टर ऑफ द ईस्ट कहा जाता है, क्योंकि बेसिकली जिस तरह से मैनचेस्टर अपने कॉटन टेक्सटाइल के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, सिमिलरली अहमदाबाद भी अपनी कॉटन टेक्सटाइल के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। और अहम-, अहमदाबाद सिटी जो है ये साबरमती नदी के किनारे बसी हुई है। अब ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि अहमदाबाद सिटी को फाउंड किसने किया था, बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसको फाउंड किया था सुल्तान अहमद शाह ने। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको वर्ल्ड हेरिटेज साइट के साथ-साथ ये भी याद रखनी है। क्लियर? एक बार जल्दी से रिवाइज करवा देता हूँ कि अहमदाबाद सिटी बहुत हिस्टोरिक सिटी है गुजरात की। 2017 में यूनेस्को ने इसको UNESCO world heritage site का टैग दिया और इंडिया की पहली ऐसी सिटी बनी जिसको ये टैग मिला। अहमदाबाद सिटी जो है साबरमती नदी के किनारे बसी हुई है। क्लियर? और अहमदाबाद सिटी का दूसरा नाम मैनचेस्टर ऑफ द ईस्ट भी है। और किसने फाउंड की थी? सुल्तान अहमद शाह ने। तो देखो एक ही क्वेश्चन से कितने सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं एग्जाम में। अब बात करते हैं दूसरी city, that is Jaipur. Jaipur कहाँ पे है? राजस्थान में। और आपको पता है जयपुर का दूसरा नाम क्या है? पिंक सिटी कहा जाता है इसको। किसने फाउंड की थी? सवाई जय सिंह ने फाउंड की थी। सवाई जय सिंह सेकंड, ये याद रखना है आपको, क्योंकि क्वेश्चन एग्जाम में जब आता है तो वो ऐसे ही रखते हैं सारे ऑप्शन, सवाई जय सिंह, सवाई जय सिंह, और आगे डाल देते हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ। तो ये याद रखना है, सवाई जय सिंह सेकंड ने फाउंड की थी जयपुर सिटी। और इंडिया की ये 2019 में सेकंड सिटी बनी थी जिसको यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग दिया था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अहमदाबाद को 2017 में मिला था और जयपुर को 2019 में मिला था। क्लियर? अब जयपुर और भी बड़ी सारी चीज़ों के लिए फेमस है। आपको पता है जयपुर में बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स हैं। क्लियर? जैसे कि आपने हवा महल सुना होगा, हवा महल जयपुर में है। जंतर मंतर सुना होगा, जयपुर में है। बिरला मंदिर सुना होगा, जयपुर में है। क्लियर? तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो जयपुर के बारे में आपको याद रखना है। और ये 2019 में इसको, अ, यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट का स्टेटस दिया था। क्लियर? ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अब बात करते हैं archaeological work of Le Corbusier. आपको पता है चंडीगढ़ एक प्लान्ड सिटी है, है ना। जवाहरलाल नेहरू की एक ड्रीम सिटी थी ये चंडीगढ़, जिस सो ली कॉर्बूसियर ने बेसिकली प्लान की थी ये सिटी। और जो जितना भी ली, ली कॉर्बूसियर का काम है आर्किटेक्चर का, वहाँ पे आर्कियोलॉजिकल वर्क जितना भी है ली कॉर्बूसियर का, ली कॉर्बूसियर का, उस सबको यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट का स्टेटस दिया हुआ है। क्लियर। 17 साइट्स हैं, 17 साइट्स मानी जाती हैं कि, अ, ली कॉर्बूसियर का काम है वो, 17 साइट्स। क्लियर। और चंडीगढ़ किस लिए फेमस है आपको पता है? सुखना लेक जो कि मैन मेड लेक है चंडीगढ़ में, बहुत फेमस है। अ, हमारा रॉक गार्डन है, रॉक गार्डन भी बहुत ज़्यादा फेमस है। क्लियर। तो ये है archaeological work of Le Corbusier, बहुत इंपॉर्टेंट है। पूरी चंडीगढ़ सिटी किसने प्लान की थी? ली कॉर्बूसियर ने की थी। क्लियर। अब बात करते हैं रानी की वाव। देखो रानी की वाव कहाँ पे है? ये गुजरात की एक डिस्ट्रिक्ट है पाटन, पाटन नाम की डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे है रानी की वाव। और इसको द क्वीन स्टेपवेल कहा जाता है। देखो बेसिकली यहाँ पे आप अगर आप, अ, कभी जाओगे रानी की वाव में तो आपको ऐसा दिखेगा एक, अ, स्टेपवेल, स्टेपवेल मतलब एक सीढ़ियाँ उतर के आपको नीचे जाना पड़ेगा और नीचे एक, अ, पानी स्टोर हुआ होगा जहाँ पे पहले ज़माने में लोग नहाया करते थे, रानियाँ वगैरह नहाया करती थी। क्लियर। तो रानी की वाव इसलिए इसको द क्वीन स्टेपवेल भी कहा जाता है। अब आपको रानी की वाव में और साथ में क्या दिखेगा? गॉड विष्णु की बड़े सारी मूर्तियां दिखेंगी, ठीक है, बड़े सारे स्कल्पचर्स दिखेंगे। और जो गॉड विष्णु के 10 अवतार थे, देखो 10 अवतार, 10 मतलब 10, अवतार मतलब इनकारनेशन, जो, अ, गॉड विष्णु जो भगवान थे उनके जो 10 अवतार थे उनकी यहाँ पे मूर्तियां बनाई गई हैं, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर। अब बात करते हैं कंचनजंगा नेशनल पार्क। ये तो बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि ये पहली ऐसी मिक्स्ड साइट थी, ठीक है, जिसको UNESCO world heritage site, अ, का स्टेटस मिला हुआ था। देखो मिक्स का मतलब क्या हुआ है कि ये नेचुरल भी है और इसमें कुछ कल्चरल पार्ट भी है, ठीक है, कुछ कल्चरल साइट्स भी हैं। अब नेचुरल क्यों है? क्योंकि आपको पता है ये नेशनल पार्क है तो ऑफकोर्स नेचुरल तो होगा ही। क्लियर। और, अ, इसमें कल्चरल पार्ट क्या है कि इसमें बड़ी सारी मोनेस्ट्रीज हैं। मोनेस्ट्रीज मतलब जहाँ पे मोंक वगैरह लोग रहते थे, क्लियर, उसको मोनेस्ट्रीज कहा जाता था। तो बड़ी सारी मोनेस्ट्रीज हैं, जैसे थोलंग मोनेस्ट्री बहुत फेमस है यहाँ की, सिक्किम की, एक तरह का पिलग्रिमेज, मतलब एक तरह का पिलग्रिमेज है यहाँ पे, पिलग्रिमेज है ये थोलंग मोनेस्ट्री, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ये जो कंचनजंगा नेशनल पार्क है कहाँ पे है? सिक्किम में है। और किसके लिए फेमस है? स्नो लेपर्ड के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। और ये बात याद रखनी है कि ये ओनली सिर्फ एक ही ऐसी मिक्स्ड वर्ल्ड हेरिटेज साइट है इंडिया में, और वो है कंचनजंगा नेशनल पार्क जो कि सिक्किम में है। और किसके लिए फेमस है? स्नो लेपर्ड के लिए फेमस है। और कौन सी मोनेस्ट्री है यहाँ पे? वो है Tholang monastery. Clear. Next world heritage site है वेस्टर्न घाट्स। सो वेस्टर्न घाट आपको पता है कि हमारे जो साउथ इंडिया है, जिसको हम पेनिनसुला इंडिया कहते हैं, क्लियर, उसके वेस्ट वाले साइड में जो पहाड़ हैं उनको वेस्टर्न घाट्स कहा जाता है। और ये कौन कौन सी स्टेट्स में फैले हुए हैं? महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरला और तमिलनाडु में। क्लियर। और आपको पता होगा कि तमिलनाडु में बेसिकली वेस्टर्न घाट्स और ईस्टर्न घाट्स मिलते हैं, इनका जंक्शन है। क्लियर। सो महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरला, तमिलनाडु में ये वेस्टर्न घाट्स फैले हुए हैं, इनको सह्याद्री माउंटेन्स भी कहा जाता है। और अगर मैं इनकी फेमस पहाड़ियों की बात करूं वेस्टर्न घाट्स में जो है वो अगस्त्यमलाई, पेरियार, अन्नामलाई, नीलगिरी, कुद्रेमुख, ये फेमस जो है वेस्टर्न घाट्स की पहाड़ियाँ। तो पूरे के पूरे वेस्टर्न घाट्स को, अ, बेसिकली यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग दिया हुआ है। और आपको पता है वेस्टर्न घाट्स में बहुत ज़्यादा रिच बायोडाइवर्सिटी है। क्लियर। अब बात करते हैं नेक्स्ट हमारे, अ, साइट की, that is Great Himalayan National Park. आपको ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क के बारे में पता होगा, हिमाचल प्रदेश में है, क्लियर। और किसके लिए फेमस है? स्नो लेपर्ड के लिए फेमस है। Great Himalayan National Park snow leopard के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है और ये भी क्या है, ये भी UNESCO world heritage site है, क्लियर। और ये भी एक नेचुरल साइट है, ऑफकोर्स नेशनल पार्क है तो नेचुरल साइट होगी। अब बात करते हैं हिल फोर्ट्स ऑफ राजस्थान, मतलब राजस्थान में कुछ फोर्ट्स हैं, क्लियर, हिल फोर्ट्स हैं, उनको यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग दिया हुआ है। और वो कौन कौन से फोर्ट हैं ये आपको याद रखने बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे चित्तौड़गढ़ का फोर्ट जो है, Chittorgarh fort, Kumbhalgarh fort, Ranthambore fort, Jaisalmer fort, Amer fort, Gagron fort, ये सारे के सारे फोर्ट जो हैं ये राजस्थान में और इनको UNESCO world heritage site का टैग मिला हुआ है। अब बात करते हैं archaeological site of Nalanda Mahavihara. आपको पता है कि नालंदा डिस्ट्रिक्ट है एक तरह की बिहार में, क्लियर। वहाँ पे जो ये जो नालंदा महावीरा है, यूनिवर्सिटी है एक तरह की, क्लियर, इसको पूरा का पूरा टैग मिला हुआ है यूनेस्को का। और इसमें क्या क्या मतलब क्या क्या इंक्लूड है इसमें, इसमें स्तूपास इंक्लूड है। देखो स्तूपास क्या होते हैं बेसिकली, देखो जो लॉर्ड बुद्धा थे बेसिकली उनके जो रैलिक्स बच गए थे, रैलिक्स मतलब जो भी उनके अवशेष बच गए थे उनको स्तूपा में रखा गया है बेसिकली, और लोग इनकी पूजा करते हैं अभी, तो वो स्तूपास कहलाते हैं। श्राइन्स होते हैं कोई भी होली प्लेस, ठीक है, होली प्लेस कोई भी होगी, जैसे हमारी वैष्णो माता है, क्लियर, वो श्राइन है, होली प्लेस है, तो श्राइन्स इंक्लूडेड है इसमें। विहारास, देखो विहारास क्या होता है, जहां पहले मॉन्क वगैरह प्रेयर किया करते थे उसको विहारास कहा जाता है। तो नालंदा महावीरा में ये ये सब जो चीज़ें हैं ये इंक्लूडेड हैं, स्तूपास, श्राइन्स और विहारास, क्लियर। अब बात करते हैं जंतर मंतर, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जयपुर में बहुत फेमस मॉन्यूमेंट्स हैं, जंतर मंतर उन जंतर मंतर उनमें से एक था, तो जंतर मंतर भी UNESCO world heritage site है और जयपुर राजस्थान में। किसने बनाया था? महाराजा जय सिंह सेकंड, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्लियर। अब नेक्स्ट बात करते हैं सुंदरबन नेशनल पार्क, आपको पता है वेस्ट बंगाल में ये लार्जेस्ट मैंग्रोव फॉरेस्ट है वर्ल्ड में, लार्जेस्ट मैंग्रोव फॉरेस्ट है, क्लियर। और ये टाइगर रिजर्व भी है और टाइगर रिजर्व के साथ साथ बायोस्फीयर रिजर्व भी है। बंगाल टाइगर के लिए बहुत फेमस है, एलिफेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल्स के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, रेप्टाइल्स के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, क्लियर। और आपको पता है कि ये जो सुंदरबन है, ये जो सुंदरबन नेशनल पार्क है ये सिर्फ इंडिया में नहीं है, ठीक है, वेस्ट बंगाल में भी है, क्लियर। सॉरी वेस्ट बंगाल में नहीं, बांग्लादेश में भी है, क्लियर। वेस्ट बंगाल में तो है ही है, बांग्लादेश में भी है। अब बात करते हैं, और आपको पता है ये आ, हमारा रामसर साइट भी है, रामसर साइट भी है। अब बात करते हैं काजीरंगा नेशनल पार्क की। काजीरंगा नेशनल पार्क की भी पार्क भी UNESCO world heritage site है। आपको पता है असम में राइनोस के लिए, टाइगर के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, इसलिए टाइगर रिजर्व भी है। वन हॉर्न राइनो बहुत फेमस है यहाँ का, बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है वन हॉर्न राइनो की काजीरंगा नेशनल पार्क में, और वन हॉर्न राइनो जो है स्टेट एनिमल भी असम का है। अब बात करते हैं Manas national park. Manas national park जो है भी है, ये भी असम में है, ये भी एक टाइगर रिजर्व है। गोल्डन लंगूर के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, यहाँ पे भी राइनो मिलते हैं बट उतने नहीं मिलते हैं जितने काजीरंगा में मिलते हैं, क्लियर। बंगाल फ्लोरिकन है यहाँ पे, क्लाउडी लेपर्ड भी पाया जाता है। और आपको हैरानी होगी सुन के कि 1992 में यूनेस्को ने इसको UNESCO world heritage साइट इन डेंजर की लिस्ट में इंक्लूड किया था, बट फिर गवर्नमेंट के एफर्ट्स की वजह से 2011 में इसको रिमूव भी कर दिया गया। तो बड़े कम लोगों को पता होती है ये बात, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है बात। अब बात करते हैं केवलादेव नेशनल पार्क। देखो केवलादेव नेशनल पार्क कहाँ पे है? भरतपुर राजस्थान में। इसलिए इसका पुराना नाम भरतपुर बर्ड सेंचुरी भी है, क्योंकि ये बर्ड्स के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। ये बर्ड्स के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है और ये रामसर वेटलैंड साइट भी है।